जय हिंद मित्रों, हमारे YouTube channel study with Sharan IAS में आपका स्वागत है। Hindi साहित्य की क्लास में सूरदास के पदों की व्याख्या की ये तीसरी क्लास है। तीसरी क्लास में हम तीन पदों, पहली क्लास में दो पद की व्याख्या हमने की थी, दूसरी क्लास में तीन पदों की व्याख्या, पांच पदों की व्याख्या किया था। इसमें केवल तीन पद हैं। इनमें उन्हीं पदों को हमने लिया पहले, सबसे पहले उन्हीं पदों को जो सिविल सर्विसेज में या पहले जो Hindi Sahitya optional state PCS state provincial services में जब आते थे, ऑप्शनल था हिंदी साहित्य, तब जो भी क्वेश्चन आए हुए हैं जो इम्पोर्टेंट है मैंने उनको लिया है। चाहे ये अक्सर आप देखेंगे तो हर, चाहे एकेडमिक हो, नेट हो, हर जगह ये आपको दिखेंगे। शुरू करते हैं। जैसे पहला है, प्रीति कर दीन्ही गरे छुरी, जैसे बधिक चुगाए कपटकन पाछे करत बुरी, मुरली मधुर चोप कर कांपो मोर चंद्र ठठबारी, बंक बिलोकन लूक लागी बस सकी न तनहि सम्हारी, तलफत छाड़ चले मधुबन को फिर के लई न सार, सूरदास वा कलप सरोवर फेरिन बैठी डार। यहाँ देखिए, जैसे प्रीति कर दीनी गरे छुरी, मतलब पहले तो प्रीति किया, पहले प्रेम किया, उसके बाद गला काट दिया, गला काट दिया मतलब धोखा दिया। यहाँ प्रीति कर दीनी गरे छुरी, यहाँ गरे छुरी प्रीति कर दीनी, रूढ़ी लक्षणा का प्रयोग हुआ है। एक तरह से कह सकते हैं कि जो देसी कहावतें हैं उनका प्रयोग हुआ है यहाँ पर। तो श्री कृष्ण, गोपियाँ उद्धव से श्री कृष्ण के प्रति कह रही हैं कि उन्होंने प्रेम करके हमारे गले पर छुरी चला दी, यानी पहले तो प्रेम किया, उसके बाद धोखा देकर चले गए। उन्होंने वैसे ही किया जैसे, अगला लाइन देखिए, जैसे बधिक, बधिक मतलब आखेटक होता है, चुगाए कपटकन, कपट का अन्न चुगा करके पाछे करत बुरी, मतलब चिड़ियों को फंसाने के लिए आखेटक क्या करता है, पहले दाने डालता है, ऊपर से जाल डालता है, चिड़िया आती हैं, बैठती हैं और फिर उन्हें पकड़ लेगा और भून के खा जाता है या ले जाके हाट में बेच देता है। तो वही कह रही हैं ना, जैसे बधिक चुगाए कपटकन, जैसे आखेटक जो है कपट का अन्न चुगा करके चिड़ियों को पकड़ लेता है, वैसे इन्होंने भी प्रेम रूपी छल से हमें फंसाया पहले, और फिर अब जो है हमें वियोग में तड़पता छोड़ करके चले गए, पीछे करत बुरी। मुरली मधुर चौंप कर कांपो मोर चंद्र ठठबारी। इन्होंने फिर गोपी बता रहे उन्होंने फंसाया कैसे, वो तो है जाल में फंसाता है चुग्गा डाल करके या क्या सकते हैं दाने डाल करके, लेकिन इन्होंने कैसे फंसाया, मुरली मधुर, गोपियों को कैसे फंसाया, मुरली मधुर, यानी मधुर मुरली बजा करके उसको, उस मधुर मुरली की ध्वनि ने लाशे का काम किया और जिससे हम चिपक गए उनसे।
लासा तो क्या करता है, चिपकाने का काम करता है। चोंप करी कांपो मोर, चोंप मतलब गोद, कर कांपो, कंपा उन्होंने बनाया और उस पर जो है मुरली, प्रेम को उन्होंने कंपा बना लिया। प्रेम को अपने एक छकनी कह सकते हैं, जैसे एक फंसाने के लिए, जानवरों को फंसाने के लिए, चिड़ियों को फंसाने के लिए बनाया जाता है, तो उसको बनाया उन्होंने और उस पर जो है लासा लगा दिया ताकि कोई उधर से जाए तो उसी पर चिपक जाए। मोर चंद्र ठटवारी, और मोर रूपी पंख, मोर पंख रूपी टटिया की आड़ से सारी व्यवस्था बना करके देखते रहे कि कैसे ये गोपियाँ फंसती हैं। और बंक बिलोकन लूक लागी बस सकी न तनय समारी। बंक बिलोकन मतलब बकरी, बक्र होकर के, जैसे वो उनकी जो बाकी चितवन थी उस बाकी चितवन में ने आग का काम किया, और जिसमें पड़ने के बाद जैसे चिड़ियों का पंख भून जाता है वो उसी में गिर करके अपने आप को समाप्त करके अग्नि में ही समाहित हो जाती हैं। ऐसे ही गोपियाँ उनके बाकी चितवन में, बाकी चितवन रूपी आग में जा करके अपने आप को समर्पित हो गईं उनके कृष्ण के अंश के रूप में, अपने शरीर को नहीं संभाल पाई, सकी न तनय संभारी हो, उन्हीं में ही चली गई। तलफत छाड़ चले मधुबन को फिर के लई नसार। और अब वो जो है हमको जब हमने अपना सर्वस्व उन्हें दे दिया है तब वो हमें तड़पता हुआ छोड़कर कहाँ चले गए, मधुबन को। फिर के लई नसार, फिर दोबारा संदेश उन्देश नहीं लिया उन्होंने। और सूरदास वा कलप सरोवर फेर इन्हें बैठी डार। गोपियाँ कह रही हैं कि श्री कृष्ण के प्रेम रूपी वृक्ष पर, कल्प वृक्ष पर हम दोबारा सवार नहीं हो पाए और दोबारा उनके दर्शन हमें, उनके मधुर बंक विलोकन या उनके मधुर नटवरलाल रूपी छवि के हम पुनः दर्शन, मोर मुकुट के दर्शन हमें नहीं हुए। फेर इन्हें बैठी डार, उस पर हम लोग दर्शन नहीं कर पाए। इसमें सांग रूपक है पूरे में। और प्रीति कर दूनी दीनी गरे छुरी, हमने बताया कि इसमें रूढ़ लक्षणा का प्रयोग हुआ है। किसका? रूढ़ लक्षणा। इसके बाद यहाँ पर सूरदास व कलप सरोवर फेरी ने बैठी डार, यहाँ पर निराशावाद है, निराशावाद की झलक गोपियों में दिखाई पड़ती है। और बंक विलोकन लूक लागे बस सकी न तनहि संहारी। बस दो तीन चीज़ें इसमें देखना जरूरी है। और यहाँ पर रूपक है, रूपक अलंकार है। मधुर चोंप कर, मधुर मुरली मधुर चोंप कर, मतलब कांपो मोर चंद्र ठटबारी, ये थोड़ा थोड़ा गूढ़ है रूपक अलंकार, सीधा सीधा नहीं दिख रहा, लेकिन पूरी पंक्ति को अगर देखा जाए तो इसमें रूपक अलंकार के थोड़ी सी झलक दिखती है।
बाकी ये आप लिख ही सकते हैं इसको। इसके बाद दूसरा देखते हैं। दूसरा पद है जो बिन गोपाल बैरन भई कुंज। गोपियां कह रही हैं कि उद्धव से, हे उद्धव, बिन गोपाल बैरन भई, बैरन माने बैरी हो गई, शत्रु हो गई हैं, बिना गोपाल के, बिना कृष्ण के, बिना मुरली मनोहर के भई कुंजे। कुंजे मतलब कुंज, लताओं की छाह जो होती है उसे कुंज कहते हैं। पेड़ पौधे के ऊपर लताएं, लताएं के नीचे जो है कुंज है उसको क्या कहते हैं, कुंज कहते हैं। तो वो जो है हमारी शत्रु हो गई हैं। क्यों शत्रु हो गई हैं? तब ये लता लगत यति शीतल, अब भई विषम जाल की पुंज। तब ये लता लगत यति शीतल, अब भई विषम ज्वाल की। तब ये लताएं जब श्री कृष्ण हमारे साथ थे, रासलीला करते थे, उसकी छाँव में हम बैठते थे उनके साथ, तब क्या होता था, वो हमें शीतलता प्रदान करती थी। लेकिन क्या अब भई विषम ज्वाल की पुंज, यानी अब जो है वो अग्नि की ज्वाला के समान हमें दग्ध कर रही हैं। यानी विरह की अग्नि में जब हम जल रहे हैं, उनके वियोग की अग्नि में जल रहे हैं, तो ये लताएं, लता की छां भी हमें शांति नहीं प्रदान कर पाती है, जबकि उसी लता की छां में हम बहुत निश्चिंत होकर के कृष्ण की छां में हमें शीतलता प्रदान करती है। वृथा बहत जमुना खग बोलत, वृथा बहत जमुना, जमुना जो है व्यर्थ बह रही है। तब हम उसके किनारे जब घूमते थे जमुना के किनारे, तो बहुत ही हमें आनंद की अनुभूति होती थी, परमानंद की अनुभूति होती थी। लेकिन अब तो लगता है कि जमुना बेकार ही बह रही है। खग बोलत, अब हमें पक्षियों की ध्वनि भी बहुत मधुर नहीं जान पड़ती है। ये ऐसा लगता है कि व्यर्थ में चैं चैं कर रहे हैं और हमारी शांति को, हमारे विरह में बाधा डाल रहे हैं। वृथा कमल फूलें अलगुंजे, और वृथा ही जो कमल हमें मधुरता या जिन कमल को देख करके हम फूले नहीं समाते थे, उन कमल ऐसा लगता है कि वो बेकार में खिले हुए हैं, उनकी कोई सुंदरता हमें आकर्षित नहीं कर पा रही है और उनके ऊपर व्यर्थ हमें भंवरे, पता नहीं क्या उनको आकर्षण दिख रहा है, भंवरों का आकर्षण हमें खींच नहीं पाता है कि हम भी कृष्ण के प्रति, कृष्ण के आकर्षण को या उनके वियोग को भूल जाएं, वो इतना हमें प्रसन्नता नहीं दे रहा है। पवन पानी, पवन हमें गर्मी है खूब तेज़ तो हवा चलती है तो हमें आसान ठंडा लगता है। पानी, पानी मतलब पानी, पानी भी हमें ठंडा प्रदान करता है। घन सारी, कपूर भी हमें ठंडा प्रदान करता है। संजीवनी बूटी ठंडा प्रदान करता है। दधिसुत मतलब होता है चंद्रमा भी हमें, दधिसुत किरण, उनकी चंद्रमा की किरणें भी हमें ठंडा ठंडा प्रदान करती हैं। ये सब शीतलता प्रदान वाली जितनी चीज़ें हैं। भानु भई भुंजय, ये अब सूर्य के समान, उनकी किरणें सूर्य के समान हो गई। ये सब सामान सूर्य के समान ज्वलन सी या जलाने वाले हो गए हैं और हमारे शरीर को भून रहे हैं, यानी हम उसमें तप रहे हैं। ऐ उद्धव कहियो माधव सो, हे उद्धव माधव से कहिएगा, बिरह कदन करि मारत लुंजय।
यानी विरह जो है छुरी की तरह, जैसे पंगु को छुरी से मारिए और भाग नहीं सकता, उसको काट डालिए, तो उसी तरह से ये विरह जो है हमें, हम गोपियों को जो उनके प्रेम में पंगु हो गए हैं, हमारे समझ में कुछ नहीं आता है, वो हमें मार रहा है। विरह जो है हमें छुरी के समान मार रहा है। सूरदास प्रभु को मगजोवत, अखियाँ भई बरंजो गुंजे। हे उद्धव, प्रभु को मग, हमारी आंखें उनके रास्ते को निहार निहार करके, उनके रास्ते को देख देख करके कभी उस रास्ते से कृष्ण आएंगे, वो गुंजा के समान फूल करके गुंजा के समान हो गई हैं, लाल हो गई हैं। ठीक, यहाँ पर एक चीज़ है, आप मानवीकरण का उदाहरण देख सकते हैं। मानवीकरण, पवन पान घनसार सजीवन दत्सुत किरण भानुभई भुंजय। यहाँ पर आप जो है, इसके बाद यहाँ पर भी आप दूसरा जो है बिन गोपाल भैरन बिन विषाद, विषाद गोपियों का विषाद यहाँ देख सकते हैं। और दो चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंट है, मानवीकरण के उदाहरण आप देखिए यहाँ पर, विषाद, गोपियों का विषाद या विषाद संचारी भाव का यहाँ प्रयोग हुआ है। अगला देखिए, संदेशन मधुबन कूप भरे। गोपियाँ पुनः उद्धव से कह रही हैं, या गोपियाँ बोल रही हैं, संदेशन मधुबन, संदेशों से मधुबन मथुरा के सारे कूप या सारे जो कुएं हैं सब भर गए हैं संदेशों से। जो को पथिक गए हैं हुआ तय, फिर नहीं अवन करे। यहाँ से जो पथिक हमारे संदेश लेकर के, हमारे पत्र लेकर के वहाँ पर गए हैं, वो फिर लौट के नहीं आए। क्यों नहीं आए और कूप कैसे भरे हुए हैं संदेशों से, वो आगे बता रही गोपियाँ। कै वह श्याम सिखाए समोधे, कै वह बीच मरे। अब वो लौट के क्यों नहीं आए? या तो श्याम श्री कृष्ण उनको सिखा दिए कि भैया संदेश लेके आ तो गए, अब जाना मत दोबारा उनके पास, या वो रास्ते में ही मर गए, इसीलिए वो लौट के नहीं आए। और जब आए नहीं तो जो संदेश जितने भेजे थे, गोपियों ने इतने संदेश भेजे थे कि वो उनसे वहाँ के कूप भर जाते, सारे कूप भर जाते। अपने नहीं पठवत नंदनंदन, श्री कृष्ण अपने संदेश तो भेजते नहीं हैं, और हमारे वो फेर इधरे, और हमारे भी जो हमने भेजे थे वो भी रख लिए, अपना तो भेजे नहीं, हमारे भी रख लिए, उसका जवाब भी नहीं दिए। मसी खूटी कागर जल भीजे, सरदब लाग जरे। ऐसा लगता है कि भेजना भेजने का कोई कारण होगा। क्या कारण होगा? मसी खूटी कागर जल भीजे, यानी स्याही खत्म हो गई है, कागर जल भीजे, कागज सब भीज करके पानी में भीज कर नष्ट हो गया है। सर दब लाग जरे, या सरकंडे जिनसे कलम बनती है वो पे आग लग गई, सब जल गए, है ही नहीं, न स्याही है न कलम है न कागज है, तो कैसे लिखेंगे। पाती लिखे कहो क्यों करी जो पलक कपाट परे, पाती लिखे कहो क्यों करी जो पलक कपाट परे। अब जिसका मन ही नहीं करेगा, जिसके पलकों पर पर्दा पड़ गया हो, वो क्यों पत्र लिखेगा। गोपियाँ, यहाँ पर विषाद संचारी भाव यहाँ भी दिखाई पड़ता है। विषाद आसान है, संचारी भाव। इसके बाद संदेशन मधुबन कूप भरे, इसमें अतिशयोक्ति अलंकार है। क्या है? अतिशयोक्ति अलंकार। ठीक। पलक कपाट परे, पलक रूपी कपाट, पलक रूपी कपाट यहाँ पर आप रूपक कह सकते हैं, रूपक अलंकार है। मसि खूटी कागर जल भीजे सर दब आग जरे, यहाँ भी अतिशयोक्ति ही है, अतिशयोक्ति अलंकार। तो इस तरह से संदेह भी है, संदेह की प्रधानता है इसमें, संदेह की प्रधानता है इस पूरे पद में। तो इस तरह से कई सारी चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हैं। इसको आप विशेष रूप से अगर मेंशन कर देंगे तो इसमें आपको मार्क्स अच्छे मिलेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। इस सीरीज़ की सारी जो व्याख्या है, व्याख्या जितनी भी व्याख्या सिविल सर्विसेज में सारी व्याख्या मैं इसमें करवाऊंगा। आपके एकेडमिक में भी जो BA और MA third year और सारे क्लासेज में या हिंदी साहित्य की जो भी व्याख्या हैं वो मैं सब इसमें धीरे धीरे सब करवा दूंगा। आप डिस्क्रिप्शन में जा कर के सारे पुराने भी देख सकते हैं और नए वीडियो आप देखते रहिए। और आप लोगों का सहयोग के लिए धन्यवाद। लगातार आपके सहयोग और उस प्यार के कारण ही मैं लगातार अपनी क्लासेस अपलोड कर पा रहा हूँ। Thank you for watching.